दोस्तो भारत और साउध प्रिका के बीच टेस्ट सीरीज का आगाज शुरू होने में मात्र कुछी घंटों का और समय सेस बचा हुआ लेकिन उससे पहले ही भारतिये टीम के कप्तान बनते ही रोज सर्मा ने पहले महाम काबले के लिए टीम इंडिया की प्लेंग लेविन का एलान कर दिया है और उन्होंने इस मैच के लिए भारत की पूरी तरह से ही प्लेंग लेविन बरल डाली है जिसको देखते हैं साउध प्रिका की टीम में खलबाली सी मची हुए दोस्तो इस वीडियो में आपके लिए सब कुछ बताने बाले हैं कि दॉनर टीमों के बीच ट सीरिज खेलने जा रही है जिसका आगाज 26 दिसंबर से होने जा रहा है जिसके लिए भारतिय टीम की पूरी तरह से प्लेंग लेविन बदल चुकी है दोबाई साउध प्रकागी टीम भी इस सीरिज के लिए का भी उतसुप नजार आ रही है क्योंकि जिस तरह से साउध प् और सकभी हैं मिल चुकी है क्योंकि वर्डगम में बहत्यनी प्रदसन करने वाले भारत की सीनिय ख्राडी ब्राट कोली जस्वीर बुम्रा और मुहम्मा स्राज लोट आये जिससे टीम इंडिया गी इस सीरिज में जीत सुनस्चत मानी जा रहा है हाला कि रोज शर्मा के भी इसी को देखते हुए अपनी पूरी तरह से टीम बदल डाली है और बंडे इस सीरिज में जिस तरह से वोसे हार मिली है उससे टीम का कप्तान बदल दिया है जहां पर नया कप्तान टैम बाब मुहा को बनाया है तो वह साउत बरगाई की टीम में भी लुंगी एंग्री और कगी सो रवाड़ा जैसे तेजगेंदवाज मौजूद हैं जिनके सामने भारत के बल्लेवाज हमेशा से ही पिचड़ते सावित हुए हाला कि जिस तरह से बाती टीम के बल्लेवाजों ने बेल्ड़कम में बेहदी सांदर प्रदसन किया है उसी तरह से उम्मीद जता ही जा रहा ही कि इस सीरिज में अपना पही प्रदसन जारी रखेंगे क्योंकि जिस तरह इसी ब्राट कोली ने टेस्ट क्रिकेट में अपनी एक अलगी पैचान बनाई है उनसे इस सीरिज में सबसे ज़्यादा उम्मीद जता ही जा रहा ही क्योंकि पिछले दोरे पर भारतीय टेस्ट सीरिज में करारी हाज जेल नी बढ़ी लेकिन जिस तरह ऐसे हाली में भारतीय टीम के बल्लेवाजों तथा गेंद बाजों ने साउत पुरका को उसके घर में ही ओडियाई सीरिज बढ़ा हरा ही है उससे टीम इंडिया के कप्तान रोज सर्मा का भी मनोबल बढ़ा किया है जहाँ पर टीम इंडिया के ओबनर बल्लेवाजों की बात की जाए तो भारतीय टीम के कप्तान रोज सर्मा और दाए हाथ की युबा बल्लेवाज एसस्वी जैस्वाल करती हुगे दिखाई देनी बालें कियो जिस तरह से इन दोने खिलाडियों ने अभी तक भारत के लिए टेस्ट क्रकेट में जवर्दस्त प्रदसन किया इसलिए उन से इस सीरिज में और भी अच्छे प्रदसन की उम्मीद जıtा decía रही है जहाँ पर टीम इंडिया के कफ़तान रोज सर्मा टेस्ट क्रकेट में एक अपने अलगी फोर्म के लिए जाने जाते हैं जब से उ पर तोड़ बल्ले बाद ही की थी और उम्मीद है कि वह रोज सर्मा इस सीरिज में अपना वही प्रदसन जारी रखेंगे तो वही इवा बल्ले बाद ये सस्वी जैस्वाल भी टेस्ट क्रिकेट में एक अपनी अलगी पैचान बनाये जिस तरह से उन्होंने हाली में साउथ का इखलाब खेली गई टी टॉंटी सीरिज में धमागेदार प्रदसन करके उन्होंने पहले ही आगाज कर दिया इसलिए उनसे और ज्यादा उम्मीद जता यारे हालाग मैस पहले ही आगाज कर लिया है जहां पर उन्होंने भारत के लिए दो टेस्ट मुकाबली खेले हैं जिसमें वह 500 से भी अधिक रन बना चुके हैं लेकिन जिस तरह से उन्होंने पिछली दोरे में धमागेदार प्रदसन किया था वह इनसे उम्मीद और भी अधिक माने जा रहे हैं तो बाइं तीन नमर के लिए टीम इंडिया के पास युगा ऑपनर बल्ले बाज सुमन गिल खेलते हुए दिखाई देने बालें क्योंकि इस सीरेज के लिए अजेंके राणे और चेति सुर्प जारा को आराम दिया गया है इसलिए सुमन गिल नमर पर सबसे बड़ी दाविदार माने जा रहा हाला कि सुमन गिल ऑपनिंग भी कर सकते हैं लेकिन बल्ले बाजों की कमी होने की कारण उनको तीन नमर पर खिलाया जागा कि जिस तरह से उन्होंने टेस्ट क्रिकेट में अभी तक अपनी छाप छोड़ी है उनसे उम्मीद है कि वोई इस चीरेज में और भी अच्छा प्रतसन करेंगे और टीम इंडिया के लिए जीत दलाएंगे दो वह चार नमर के लिए टीम इंडिया के पास भारतिये टीम के पूर कप्तान ब्राट कोली खेलते हुए दिखाई देने बालें क्योंकि ब्राट कोली का टेस्ट क्रिकेट में कोई जबाभी नहीं है जिस तरह से वोई टेस्ट क्रिकेट में लगाता सतक और अर सतक ठोक रहें उनसे उम्मी के लिए टीम इंडिया के पास श्रीयस ऐयर जैसे धाकर बल्लेबाज मौझूद है कि अपना नाम रोसन करने के बाद अब उन्होंने टेस्ट क्रिकेड में भी एक अपनी अलग पहचान बनाई है और उन्होंने भारत के लिए अभी तक जादा कुछ टेस्ट मुकाबली नहीं खेले हैं लेकिन जिस तरह से उन्होंने अभी तक भारत के लिए टेस्ट क्रिकेड में प्रदसन किया है उनसे और भी अधिक उम्मीद जताई जा रही है तो भाई चैनमर के लिए टीम इंडिया के पास बिकेट वीपर बल्लेबाज केल राहूल खेलती हुई दिखाई देन जहां पर केल राहूल नहीं पिछले दोरे पर ही साउथ बिरगाय खिलाब सबसे अच्छा प्रदसन की यादा और भातिय टीम के लिए उस सीरिज में एक टेस्ट जताने में महितपूर भूम का नवाय थी जहां पर उन्होंने पिछले दोर पर एक सत्किय पारी खेली थी त उसे और भी अच्छे प्रदसन की उम्मीद जताई जा रही है तो वहीं साथ बे नम्मर के लिए टीम इंडिया के पास दो बड़े प्रबल दाविदार माने जा रहा है जहां पर दोनों ही ओल राउंडर ख्राड़ी रभी चंद्र अस्विन और रभिंद जड़े जा में ट मुकाबले खेल का है चारसो नबासी विगेट अपने नाम की है इसलिए वह प्रमुक इस्पनर के रूम में भारतिय टीम में खेलते हुए दिखाई देने बाले हैं तो वहीं आटवे नम्मर के लिए टीम इंडिया के पास एक और आल राउंडर खिलाड़ी सारदुल की थी तो वहीं बल्ले बाजी से उन्होंने लगातार दो अर्थ सतक भी लगाये थे तो वहीं नौवे नम्मर के लिए टीम इंडिया के पास एक और तेज यनवाज जस्परित बुमरा इस माह मकाबले में खेलते हुए दिखाई देने बाले हैं कि जस्परित बुमरा अपन बहतरी निकॉनमी के साथ 101 विकेट अपने नाम कर चुके है तो वहीं दस भी नम्मर के लिए टीम इंडिया के पास मुहमद स्राज जैसे धाकर तेज गयंदबाज मौजूद है क्योगी मुहमद स्राज बंडे तद टी टॉन्टी क्रिकेट में जादा कुछ खास प्रदसन नहीं कर सकते हैं लेकर जिस तरह से उन्होंने टेस्ट क्रिकेट में अपनी गयंदबाज से कहर धाया हुआ है उससे उम्मीद है कि वह समय और अभी अच्छ प्रदसन करेंगे जहां पर वह है टेस्ट क्रिकेट में अभी भारत की तरफ से सबसे ज्यादा तो यां तेज में विकेट लेने बाले गयंदबाज भी हैं तो भाई आकरी नमर के लिए टीम इंडिया के पास एक और तेज गयंदबाज मुकिश कुमार खेलते हुई दिखाई देने बाले है क्योंकि मुकिश कुमार ने हाली में टी टॉन्टी तदा ODI सीरिज में जबरदस्ट प्रदसन कि ज्यादा इसके अलाब मुकिश कुमार को भी आराम दिया जा सकता है तो भाई प्रिसित कृष्णा भी टेस्ट क्रिकेट में अपनी दावेदारी प्रबर रखते हैं तो भाई भारकी टीम की कप्तान रुविच सर्मा इसी प्लेंग लेविन साथ पहले टेस्ट महा मकाबला जीतने के लिए मैदान पर उतरने वाले आपके कोडेंस में क्या बदलाब किये जाने चाहिए आप हमारे लिए कमेंट करके जरूरी बता सकते हैं